नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि आर्यन खान की परेशानी लगातार बढ़ती जा रही है और फिलहाल जहां आर्यन खान को जमानत मिल चुकी है, तो वहीं मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री मोदी ने आर्यन खान को लेकर कुछ ऐसी बातें कह दी हैं जिसके बारे में जानकर शायद आपको भी विश्वास ना हो, इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और अंत तक देखिएगा। जी हाँ, आपको बता दें, आर्यन खान को जहाँ तीन अक्टूबर को गिरफ्तार किया गया था, तो उसके बाद से ही हमने देखा था कि किस तरह से शाहरुख खान ने अपना हंड्रेड परसेंट इस वजह से दिया ताकि आर्यन खान को छुड़ा दिया जाए। लेकिन बड़ा सवाल है कि क्या शाहरुख खान की मेहनत रंग लाई है या फिर एनसीबी के डायरेक्टर को डरा धमका करके और उसके बाद फिर आर्यन खान को जेल से रिहा कराया गया है। और इसके बाद हमने ये भी देखा कि किस तरह से इस मुद्दे को लेकर राजनीति होती रही और फिर बात प्रधानमंत्री मोदी तक भी पहुंच गई थी। अब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अब जब आर्यन खान को जेल से रिहा कर दिया गया है तो इस पर किस तरह से प्रधानमंत्री मोदी और तमाम केंद्र के बड़े मंत्रियों ने इस पर अपनी बात रखी है। दोस्तों, जिस टाइम पर आर्यन खान को गिरफ्तार किया गया था उस टाइम पर ऐसे बहुत सारे बड़े नेता थे जो कि सामने आकर के ये कहते हुए नजर आए थे कि सिर्फ और सिर्फ शाहरुख खान की पॉपुलैरिटी की वजह से ही उनके बेटे को परेशान होना पड़ रहा है। लेकिन इस टाइम पर हमें ये देखने को मिल रहा है कि जब शाहरुख खान का बेटा जेल से रिहा हो चुका है तो वही मंत्री इस टाइम पर चुप्पी साधे हुए हैं और किसी ने भी सामने आकर के अभी तक कोई बयान नहीं दिया है, क्योंकि उन सभी को पता है कि उनका जो एजेंडा था वो काफ़ी हद तक कारगर हो चुका है। लेकिन इसी बीच मैं आपको बता दूं कि केंद्र के काफ़ी सारे ऐसे मंत्री हैं जिन्होंने आर्यन खान की रिहाई पर भी अपना गुस्सा जाहिर किया है। उन्होंने कहा है कि Sameer Wankhede के ऊपर दबाव डालकर एनसीबी के अधिकारियों के ऊपर इल्जाम लगाकर फंसाने की कोशिश की गई और उसके बाद फिर आर्यन खान को जेल से बाहर लाने की कोशिश की गई। जिस तरह से आर्यन खान को जेल के अंदर डाला गया था, शायद अगर उनसे उसी तरह से पूछताछ होती तो बहुत सारे ऐसे सबूत, बहुत सारे ऐसे गवाह और बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटी किड्स पकड़े जाते हैं जिनके आधार पर आगे पूरी तरह से बॉलीवुड से ड्रग्स के एंगल को खत्म किया जा सकता था। आप सभी को पता होगा जिस टाइम पर सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया को छोड़कर गए थे उस टाइम पर भी ऐसी खबरें आई थी कि बॉलीवुड में ड्रग्स बहुत तेजी से चलता है और उस टाइम पर सबकी आंखें फटी रह गई क्योंकि ये समझ में आ गया कि रियल में बॉलीवुड में ड्रग्स चलता है। क्या आप सोच सकते थे कि बॉलीवुड वाले जो इतना अच्छा खासा दिखते हैं, जिनकी फिल्में देखकर आप काफ़ी कुछ सीखते हैं, वो ड्रग्स भी लिया करते होंगे? ये एक बॉलीवुड का बहुत ही ज़्यादा डार्क चेहरा है जिसकी सच्चाई जब सामने आती है तो विश्वास करना बहुत मुश्किल होता है। अब इसी बीच मैं आपको बता दूं कि तमाम केंद्र के मंत्री और प्रधानमंत्री मोदी ने भी ये कहा है कि अगर इस मामले में किसी भी तरह से एनसीबी के अधिकारियों को डराया धमकाया गया है तो इसकी जांच होगी और इस पर बड़ी कार्रवाई भी होगी। और इसी वजह से एनसीबी के अधिकारी Sameer Wankhede से लगातार पूछताछ चल रही है और वो अपनी बातें खुलकर सामने रख रहे हैं। मैं आपको बता दूं, कई बार खबर ये भी आई थी कि उनका पीछा कराया जा रहा था और साथ ही साथ उनकी जासूसी भी करवाई गई थी।
इसी वजह से ये मुद्दा का, और अगर सिर्फ इसी वजह से Sameer Wankhede के डराने धमकाने की वजह से ही आर्यन खान को जमानत मिली है तो इसकी जांच होगी और इस पर आने वाले दिनों में आप ये पाएंगे कि सख्त से सख्त कार्रवाई भी होगी और आर्यन खान को एक बार फिर से जेल में डाला जा सकता है। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।